नमस्कार दोस्तों, इस शेतन में हम इंडियस पॉलिटी का वीकली करेंट अपयर डिसकस करेंगे ये हमारा वीकली करेंट अफ्यर डिसकसन का सेडूल और ये हमारा G Es की लाई पॉलासेश चलती हैं साम को 3.25 वजे तक इस्टेट PCS की लाई पॉलासेश चलती हैं और साम को 6 बजे से 8 बजे तक UPSC के लाइक लासेश चलती हैं आए देख लेते हैं हम आज के कौन कौन से टॉपिक डिसकस करने वाले हैं अभी सुप्रीम कोट ने भुला दिये जाने के अधिकार को बैदिता प्रदान की है CBC में एक इनके मुख आयुक्त का अभी 10 हुआ है या नियुक्त की गई है उपर आश्टपती का भी चुनाव हाली में संपन हुआ है इन तिनों टॉपिक को हम डिटेल में डिसकस करेंगे तो आए चलते हैं हम आज के अपने पहले टॉपिक पर हमारा पहला टॉपिक है राइट टू भी फॉर्गॉटन भुला दिये जाने का अधिकार ये चर्चा में इसलिए है क्योंकि एक दमपती निया ले गया था उसमें से महिला दमपती ने कहा कि मेरे पिछले साथी से जुड़ी जो भी जानकारी है तो मैं चाहती हूँ कि उसे इंटरनेट से हटा दिया जाए इसके चलते मुझे सामाजी कलंक या सरमन्दगी महसूस होती है तो उसी से संबंदित सुप्रीम कोट ने एक निरने दिया है कि भुला दिये जाने के अधिकार को निजता के अधिकार में सामिल किया जाना चाहिए नहाले के नुसर ऐसी जानकारियां मतलब ऐसी जानकारियां जो संबंदित लोगों के लिए सरमन्दगी और सामाजी कलंक का कारण बनती हो जो कि उनके निजता के अधिकार का उलंगन करती है तो उन्हें कुछ विशेश परिष्थितियों में इंटरनेट से हटाया जाना चाहिए अब ये निजता का अधिकार पहली बार न्यूज में कब आया है या कि नियूज में तो हमेशा से बना रहता है यह पहली बार इसे मौलिक अधिकार कब बनाया गया निजिता की अधिकार को पहली बार मौलिक अधिकार बनाया गया पुट्टा स्वामी बनाम भारत संग मामले में यह 2017 में सुप्रिम कोर्ट का एक निरना है केस का नाम है पुट्टा स्वामी बनाम भारत संग ये 5 स्टार रेटिंग का है UPSC 3 के लिए इसको जरूर याद रखिएगा निजिता की अधिकार से संबंधित केस है पुट्टा स्वामी बनाम भारत संग इसने इसे मौलिक का अधिकार माना निजिता का अधिकार किसमे है य इसके पहले इस निरने से पहले निजता के अधिकार की क्या पोजीशन थी आई टी एक्ट 2000 सन 2000 के अनुसार भुला दिये जाने के अधिकार को वैदिता प्रदान नहीं करता था जो भुला दिये जाने का अधिकार अभी जो सुप्रिम कोट ने निरने दिया है इसके पहले इस अच्छन विद्धेयक विचारा धीन है अभी लंबित है उसमें इस आउधारणा को सामिल किया गया है अब यह जब अपडेट होगा तो आपको हम भी अपडेट कर देंगी आइए देखते हैं हम आज का अपना दूसरा टॉपिक केंदरी सतरकता आयोग सेंट्रल विजिलेंस कमिशन ये न्यूज में इसलिये है क्योंकि केंदरी सरकार ने मुख केंदरी सतरकता आयोग की अभी नियुक्त की है नाम आप मत जानिये प्री कभी नहीं पूछेगा यूपिएसी कभी नहीं पूछेगा कि किसको निक्त किया गया है बलकि इनके कारकाल के बारे में हम देखेंगे इनकी संबेधाने की इस्तिति क्या है उसको देखेंगे और इनकी संदचना क्या है ये देखेंगे ये केंद्र सरकार इसे गठन कब हुआ तीबी सी का गठन कब हुआ 1964 में 1964 में आप इसका डेट ऐसे याद रख सकते हैं कि हमारे भूतपूर प्रदान मंत्री थे नहरू जी इनकी डेट हुई थी 1964 में तब केंद्री सतरक्ता आयोग की इस्थापना की गई थी और इसकी इस्थापना एक प्रस्ताव द्वारा की गई थी केंद्र सरकार ने एक प्रस्ताव पारित किया था संसद में प्रस्ताव पारित नहीं किया था ये आप समझ सकते हैं कि ये केंद्री सतरक्ता आयोग की इस्थापना किये थी इसलिए यह मूल रूप से ना तो संविधान में था और इसलिए इसे ना तो संविधिक दर्जा मिला और ना ही संविधानिक दर्जा याद रखें कि मूल रूप से इंपॉर्टेंट है अगर एकजाम में पूँचे कि केंद्री सतरकता आयोग सामविधिक आयोग नहीं है ये सही है अगर ये पूँचे कि केंद्री सतरकता आयोग मूल रूप से सामविधिक आयोग नहीं है ये भी सही है लेकिन अगर question पूछे कि केंद्री सतरकता आयोग सामविधिक आयोग नहीं है तो ये गलत है क्योंकि 2003 में संसत द्वारा पारित एक विधिक द्वारा इसे सामविधिक दर्जा दिया गया था ये मूल संविधान में नहीं है ये याद रखिएगा टर्म मूल रूट से ये मू 2003 में एक पारित विधिक द्वारा इसे सामविधिक दर्जा दिया गया है और सामविधानिक दर्जा अभी भी इसको नहीं दिया गया केंद्री सतरकता आयोग अभी भी सामविधानिक दर्जा प्राप्त नहीं है कन्फ्यूजन हो तो एक बार रिवाइज करके देख लीजे इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, अगर किसी भी अधिकारी की एज 60 साल है, अब उनको केंडरी सतरकता आयोग के सदस के रूप में सामिल किया गया है, तो ये मैक्सिमम चार साल तक ही सर्विस दे सकते हैं, तो जब ये 64 साल के हो जाएंगे, तब इनको रिटायर कर दिया जाएग तक, तो ये 2 साल बाद ही 65 वर्स के हो जाएंगे, तो जब ये 65 के हो जाएंगे, तब इनको रिटायर कर दिया जाएगा, भले इनका 2 साल का कारकाल बांकी रह गया हो, आप इसको ऐसे समझिएगा, 4 साल और 65 वर्स, और ये 65 वर्स के बाद किसी सरकारी पद के नहीं रहेंग अई देखते हैं इस आयोग में कितने सदस होते हैं, इतनी इस आयोग में टोटल 3 सदस होते हैं, उसमें से एक अध्यच होगा और मैकसिमम दो अन्य सदस हो सकते हैं, हो सकता है कि 2 नहों, एक ही सदस हो, लेकिन मैकसिमम दो, ध्यान रखिएगा मैकसिमम दो है, मिनिमम नहीं इसके पास सक्तियां क्या-क्या है इसके पास दिवानी न्यालाईग की सक्तियां है इसलिए इसका चरित्र भी न्याईग है ये भी इंपॉर्टेंट है इसका भी एक कथन बना सकता है UPSC Pre में कि केंद्री सतरक्ता आयोग का चरित्र न्याइक है तो ये राइट का धन है अब ये न्याइक क्यों है क्योंकि ये केंद्र सरकार और उसके प्राधिकरणों से प्राधिकरण मतलब CID, CID, CBI या अभी ED चर्चा में चल रहा है किसी दिन ED का भी करेंट अफेर डिसकस क करेंगे तो इन से किसी भी जानकारी ये रिपोर्ट की मांग कर सकता है केंद्री सतरक्ता आयोग केंद्र सरकार वा उसके प्राधिकरणों से किसी भी रिपोर्ट की मांग कर सकता है ताकि वे उन पर नजर रख सके ताकि वे उन पर उनके भ्रष्टा चार रहितकारियों को स इनकी नियुक्ति राष्टपति द्वारा की जाती है राष्टपति अपने से नहीं कर देते हैं अपने मन्से किसी को भी केंद्री सता दायुक्त बना देंगी उसके लिए एक 3 सदसी समीति गठित की जाती है उस समीति में प्रधान मंत्री अध्यच होंगे और सदस्य के रूप में लोकसभा का विपच्छ का नेता और किंद्री ग्रह मंत्री ये दोनों सामिल होते हैं लोकसभा में विपच्छ का नेता और किंद्री ग्रह मंत्री तो टोटल तीन लोग इस समित में सामिल होते हैं किस सर्टों पे अगर वह दिवालिया घोषित कर दिया जाए नैते गरूप से चरित रहीन हो कार चेतर से बाहर लाव का पद मतलब वह CBC के रूप में किंडरी से तरकता आयुक्त के रूप में तो अभी है ही साथ में वह कहीं और किसी प्राइवेट कमपनी में जॉब करने लगे और उससे पैसा ले तो वह बाहर में बाहर मतलब कार चेतर से बाहर लाव का पद होगा तो अगर वह ऐसा करता है तो राश्टों पती उन्हें अटा सकता है और वह कार करने में असमर्थ हो चाहे वह सारेर रूप से या समर्थ हो या मानसिक रूप से तो राष्ट पती उन्हें हटा सकते हैं लेकिन सर्थ ये है कि पहले मामला सुप्रीम कोट के पास जाएगा अब सुप्रीम कोट कहे दे कि हाँ वह दूराचारी है सुप्रीम कोट यस कहे दे तो फिर राष्ट पती उन्हें हटा सक सकते हैं अब यह किंद्री सतरक्ता आयो किस-किस के उपर जाच कर सकता है यह मुक्ता केंद्री सरकार के अधिकारियों पर ही जाच करता है उसमें से अखिल भारती सेवा के ग्रुप A के अधिकारी PSU Bank के Scale 5 के उपर के अधिकारी, RBI, NAWARD, CDB के Grade D और उसके उपर के अधिकारियों पर जाच करता है CBC CBC एपनी वार्सिक कारेकलापों की रिपोर्ट राष्ट्रपती को देंगे हर साल यह अपनी रिपोर्ट देते हैं राष्ट्रपती को और राष्ट्रपती संसत के प्रत्येक सदन में इसे प्रस्तुत करते हैं अगले देखते हैं हम अपना अंगले टॉपिक उपराष्ट पती का चुनाओ अभी धनकड जी को उपराष्ट पती का चुनाओ में धनकर जीत के आए हैं उपर राष्ट पती से संबन्दित हम चुनाओं की पूरी प्रक्रिया समझेंगे उसमें निर्वाचक मंडल क्या है, सपत क्या होता है, राष्ट पती के चुनाओं से कैसे अलग है इसके बारे में हम देखेंगे उपर राष्ट पती का निर्वाचक मंडल उसमें निर्वाचक मंडल आप ऐसे समझेए कि कौन-कौन से लोग उनको इनके निर्वाचन में भाग लेने वाले हैं वो है निर्वाचक मंडल उसमें कौन-कौन लोग भाग लेंगे लोकसभा और राजसभा के सभी सांसद जो की निर्वाचित या मनोनीत कुछ भी हो चाहिवा निर्वाचित हों या मनोनीत हों उप राष्टपती के चुनाओं में भाग ले सकते हैं और इसमें राज विधान सभाओं के सदस इसमें राज विधान सभाओं के सदस इसमें भाग नहीं लेते हैं यही राष्टपती के चुनाओं से अंतर राष्टपती में और र राष्टपती के चुनाओं में बेसिक अंतर निर्वाचक मंडल का ही है। उपर राष्टपती के निर्वाचक मंडल में निर्वाचित वा मनुनित दोनों सदस से भाग ले सकते हैं। लेकिन राष्टपती के चुनाओं में केवल और केवल निर्वाचित सदस से ही भाग ले राश्टपति के चुनाओं की तरह उपराश्टपति का चुनाओं भी अनुपातिक प्रतिनिद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द इनकी वोट की वेटेज क्या है इनकी वोट की वैलू क्या है ये उपर अश्टपति के चुनाओं में दोनों की एक माने जाती है क्योंकि इसमें राज विधान सभाओं के सदस्ट भाग लेते नहीं है कि संख्या लग-लग हो जाएगी बहुत सारे लोग हो जाएगे तो एक MP इसमें ऐसा मान लिया जाता है तो दोनों का अनुपात राज सभा और विधान सभा राज सभा और लोग सभा दोनों के मेंबरा पारलियमेंट का अनुपात लगभग बरावर रखने के लिए एक प्रणाली है जोई से हम अनुपातिक प्रतनेदित प्रणाली कहते हैं और य लेते हैं तो अब यह इन तीनों के बीच में हमको इनकी बैलू मतलब लगभग बराबर रहे दोनों की एक एक ही ऐसा होता नहीं है 1.1 1.3 ऐसा डिफरेंस आ जाता है लेकिन तीनों की बैलू सेम हो इसके लिए हम अनपातिक प्रतनेधित प्रणाली बनाए हैं अब इसको मैंन को एक फार्म दिया जाएगा उसमें वह अपने जिसको समर्थन कर रहे होंगे उसको पहला प्रफरेंस देंगे फिर दूसरा प्रफरेंस दूसरे कंडिडेट को देंगे तीसरा प्रफरेंस तीसरे कंडिडेट को देंगे अब जो भी सबसे जो कंडिडेट माल लेते हैं कि क candidate है वह सबसे कम मत पाया गया तो उसको हटा देंगे उसके जो भी मत हैं और इसमें जो दूसरे preference के लोग हैं उनको add कर दिया जाएगा पहले preference में दोनों candidate की जैसे दो candidate हैं तो दो हम दिये गए तो इनको को दोनों में add कर दिया जाएगा अब जिस जब तक कोई भी एक निश्चित आंकड़ा पार नहीं कर लेगा या कि प्राप्त नहीं कर लेगा तब तक यह प्रक्रिया चालू रहेगी इसे कोई भी पार्टी उसमें विप जारी नहीं कर सकती कोई पारटी उसमें उसकिआ record है Often सदस अपने मन से किसी जार ना के लिए resist ने देखते हैं कि सबस्ट में क्या कहते हैं संभिधान के प्रति सच्ची स्रद्धा और निष्ठा की बात करते हैं और अपने पद और कर्तब्यों का निर्वास रद्धा पूरवक करेंगे यही दो अपने सपत में आप देखेंगे यही दो टर्म वो यूज करते हैं कि मेरा नाम ये है, मैं सम्मिदान की प्रति सची स्रद्धा और निश्टा की सपत लेता हूँ, मैं अपने कर्तब और पद का निरवाह स्रद्धा पूर्वख करूँगा, या करूँगी, इनकी सक्तियां और कार देखते हैं, यह राजसवा में सवापती के रूप में काम करेंगे, और कारवाहक राश्टपती के रूप में अधिक्तम 6 माहे तक कार कर सकते हैं, इसको याद रखिएगा, यह important है, अधिक्तम 6 माहे तक वो कार कर सकते हैं, उपर राष्ट पती राष्ट कारवाहग राष्ट पती के रूप में अधिकतम 6 माहे तक ही कार कर सकते हैं अब मालेते हैं, hypothetical condition लेते हैं कि राष्ट पती का नए चुनाओं में हो गई देरी अभी जो चुनाओं हुआ है जिसमें दुरापिदी मुर्मू जी जीती हैं उसमें माल लेते हैं कि अगर चुनाओ देरी हो जाता किसी भी कारण से, तो उनका पदरिक्त होता क्योंकि रामनात कोविंद जी का तो कारकाल समाप्थ हो चुका था, तो पदरिक्त होता, इस इस्थिति में वाइस प्रेसिडेंट को राष्ट पती नहीं बना सकते, यह फुल वाहक राष्ट पती की रूप में तब तक कार करता है, जब तक नए राष्ट पती का चैन नहीं हो जाता, लेकिन यह लिमिट क्या है, छे माह ही है, इसके अंदर चुनाओ करवाना ही पड़ेगा, लेकिन अमेरिका में क्या है, अमेरिकी उपराष्ट पती, राष्ट पती क पदरिक्त होने पर सेस अबधी के लिए या सेस अबधी तक राष्टपती के लिए बना रह सकता है माल लेते हैं कि अभी जो बाइडन है अमेरिका के राष्टपती जो बाइडन और कमला हैरिस हैं उपर राष्टपती अब जो बाइडन माल लेते हैं कि हैं तो बुढ़ाओ भी निपट गए तो इनका पदरिक्त हो जाएगा तो अब अगर इनका कारकाल दो साल सेस बचा है तो कमला हैरिस दो साल के लिए राष्ट पती बनी रह सकती है अगर इनके सीनेट को कोई समस्या नहीं है तो लेकिन अपने यहां ऐसी कंडिशन नहीं है यह सिर्फ 6 महीने तक ही राष्ट पती बनी रह सकते क्योंकि वाइस प्रेसिडेंट फोल राष्ट पती नहीं हो सकते यह कारवाहक राष्ट पती ही होंगे अब इसका रीजन क्या है क्योंकि देखे आप इनके चुनाओं में आपको यहां पे देखे हैं राष्ट पती के चुनाओं में सिर्फ राजसभा और लोकसभा के सदसे ही भाग लेते हैं इसमें राज विधान सभाओं का प्रेदिन के सदसे या कि विधायक लोग भाग ही यहां नहीं लेते हैं और राष्ट पति एक राष्ट मतलब अब उसको गड़तंत्र का पूरा हेड होता है ना कि उपराष्ट पति गड़तंत्र का और सम्विदान में उपराश्ट पती को कोई महत्तु नहीं दिया गया, पैसो एसो की कोई बात नहीं की गई, परिलबधियों की बात नहीं है, सम्विदान में मोल रूप से सम्विदान में उपराश्ट पती के लिए परिलबधियों की कोई चर्चा नहीं है, कोई बस्ता नह होगा और जब राष्टपती पद रिक्ट होगा या राष्टपती बीमार है या जैसा भी कुरोना चल रहा था अगर चले जाते ऐसा नहीं हुआ लेकिन मा लेकिन हाइपोथेटिकल एक बात कि अगर उनकी डित हो जाती तो उपर राष्टपती कारवाहक राष्टपती की रूप में कार करते और जब वह कारवाहक राष्टपती की रूप में काम करेंगे जब वाइस प्रेसिडेंट कारवाहक प्रेसिडेंट की तरह काम कर कि इनकी पदवधी पद ग्रहन करने से लेकर पांच वर्स तक होती है पद रिक्ति का की पद रिक्त की अब मतलब अगर उनका पद रिक्त हो गया तो यह मतलब कारकाल समाप्त होने के अलावा की सार बात बता रहे हैं कि अगर उनका कारकाल समाप्त हो गया तब तो ठीक है कास्मिक डेथ हो गई या कि go बीमार है या कि कुछ और भी रिजिन हो सकते हैं तो अगर उनकी पद रिक्ती होई है तो चुना गया नया चुना गया उपर राष्ट पती जिसे चुनाओ होगा फिर से नया चुना गया राष्ट पती बना रहता है लेकिन हम उपराष्ट पती की बात करते हैं अगर उपराष्ट पती का पद रिक्त हो गया है तो नया चुना गया उपराष्ट पती पद ग्रहन के अंगले पांच वरस तक बना रहेगा ना कि सेस कारकाल जैसे अभी जो उपराष्ट पती है ये मा ने उपराश्टपती चुने जाएंगे तो उबस चार साल के लिए नहीं चुना जाएंगे। उनका कारकल्ब फिर से पांच वर्स का ही होगा। समिधान में उपराश्टपती को हटाने के लिए कोई अधार नहीं है। खुल मिलाकि आप इसको ऐसे समझें सम्मिधान में पराश्टमथी कोई या बहुत जादा महत्तदिया नहीं गया हैं। तो उनके बेतनबत्य की बात की गई है, ना कोई ऐसी सम्मेदानी की उनको कारे दिया गया है, और ना ही उनको हटाने इतना सीरियस नहीं लेते कि उनको हटाने की भी कोई बात कही जाए, हटाने के लिए भी सम्मेदान में कोई अधर नहीं है, बस उनको कैसे हटा सकते हैं, अ इसे राजसभा में माल लेते हैं कि अगर 245 सदस हैं तो 245 बटा 2 प्लस 1 यानि कि 50 परसेंट प्लस 1 इसे पूर्ण बहुत कहेंगे तो उसके द्वारा राजसभा में संकल्ब पारिद करेंगे लेकिन यह 14 दिन की अग्रिम नोटिस होगी तभी पारिद कर सकते हैं और इसमें लोग सभा की सेहमती होना आवस्यक है है आप देख लेकते हैं अभी तक राष्ट पती कितने डिथ हुए पद में रहते हुए अभी तक दो राष्ट पतियों का निधन हुआ है पद में रहते हुए एक हैं डाक्टर जाकिर हुसैन और दूसरे हैं डाक्टर फकरुद्दीन अली एहमद तो जब जाकिर हुसैन की डेथ हुई पद में रहते हुए तो उपराश्ट पती थे वीवी गिरी इन्होंने कारकारी राष्टपती की रूप में कार किया इसको भी आप थोड़ा दिमाख में रखिएगा UPSC कुछ भी करके घुमा फिरा के कोश्चन बना सकती है जैसे एक यह है कि पहले उपराष्टपती जिनका पद पर रहते हुए निधन हुआ तो यह गलत टर्म होगा एक उपराष्टपती हमारे पास अभी लेवल है जिनका नाम है क्रिश्ट कांथ यह पहले उपराष्टपती है जिनका पद पर रहते हुए निधन हो चुका है हमारा वीडियो यहीं तक था वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा थैंक्यू पार वाचिंग